नमस्कार, Svp Institute पे आपका स्वागत है। मैं विक्की सिंह। आज का जो वीडियो है वो क्लब फुट के ऊपर है। क्लब फुट डिसेबिलिटी, जिसको चांद पैर भी बोल देते हैं या और भी अलग-अलग तरह के नाम इसके हैं। ये एक डिसेबिलिटी है, लोकोमोटर डिसेबिलिटी, मतलब जिस डिसेबिलिटी में पर्सन को चलने फिरने में दिक्कत होती है। अच्छा, इस वीडियो का एम मैं अभी क्लियर कर देता हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि जिस बच्चे को क्लब फुट का प्रॉब्लम है, वो इस डिसेबिलिटी से गुजर रहा है, तो उसको रिजर्वेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा नीट में, जेई में, गवर्नमेंट सेक्टर में, ठीक है, रिजर्वेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसलिए ये वीडियो है। तो बाकी नॉर्मल इन्फॉर्मेशन मैं इस, अ, बीमारी के बारे में भी आपको देना दूंगा, मतलब साथ में। तो एक्चुअली इसको मैं सिंपल भाषा में बोलूँ तो ये बीमारी है मुड़े हुए पैर, मतलब पैर की पोजीशन अगर मुड़ी हुई है, सिंपल पोजीशन होती है पैर की, वैसे ना हो पैर या तो अंदर की तरफ या पीछे की तरफ या इस तरफ दूसरी तरफ मुड़ा हुआ हो, जिसकी वजह से लोकोमोशन करने में आपको प्रॉब्लम आ रही है, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में, चलने में, फिरने में, उठने में, बैठने में आपको प्रॉब्लम है। आप उस तरीके से लोकोमोशन नहीं कर सकते, उस तरीके से नहीं चल फिर सकते जैसे कि एक साधारण आम इंसान चल सकता है, इसलिए आप डिसेबल पर्सन हैं, ठीक है। तो जो डिसेबिलिटी परसेंटेज आपको रिजर्वेशन दिला सकती है वो कितनी है? वो है 40%। अगर 40% डिसेबिलिटी आपकी है और 80% से कम है, ठीक। कई बच्चे ऐसे होते हैं जिसको दोनों पैर में क्लब फुट होता है, कुछ बच्चों को सिर्फ एक पैर में क्लब फुट होता है। क्लब फुट की के बारे में और बहुत सी जानकारी मैं अभी दूंगा, इस वीडियो में बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, इससे मुझे अप्रिशिएशन मिलता है आपके लिए और वीडियोस लाने के लिए, ठीक है। और विप्रोजीत जिसने बहुत बार रिक्वेस्ट किया इस वीडियो के लिए, उनके लिए स्पेशल है वीडियो। सो इस वीडियो से जितने बच्चों को आगे फ़ायदा होने वाला है विप्रोजीत की वजह से होने वाला है। चलो आगे चलते हैं। तो बेटा इस प्रॉब्लम को, जिसको मुड़े हुए पैर, चांद पैर, क्लब फुट बोलते हैं, इसका कोज क्या है? तो बेटा ये बाय बर्थ होने वाली प्रॉब्लम है, बाद में नहीं होती। बाद में अगर आपके पैर या जॉइंट्स वगैरह मुड़ जाते हैं तो वो पोलियो हो सकता है या अर्थराइटिस हो सकता है और कोई और बीमारी। पर अगर ये बीमारी है आपको क्लब फुट, तो ये बेटा गर्भ में ही हो जाती है, मतलब during your, during your pregnancy, आपकी मदर की प्रेगनेंसी के समय पे आपको ये प्रॉब्लम हुई होगी। गर्भ के अंदर अगर पानी ज़्यादा भर जाना या, आ, पानी की कमी और जेनेटिक, मतलब आपके वंश में किसी को ये प्रॉब्लम पहले रही हो, या गर्भ के दौरान माता के जो पेट होता है उसका ठीक से मतलब डेवलप ना होना, दब जाना, तो वो पैर अंदर दब गए, वो पोजीशन गलत बनी रही, जिस वजह से ऐसा हुआ। तो अगर अर्ली एजेस में इसे डिटेक्ट कर लिया जाता है तो आपको पता है वो में इसको डिटेक्ट किया जा सकता है पोजीशन देख के, या अगर बर्थ के टाइम पे भी अगर पता चल जाता है तो डॉक्टर्स इसको कुछ हद तक क्योर कर सकते हैं। लिम्स को एक्यूरेट करके, करेक्ट करके कुछ हद तक। परफेक्टली इसका कोई क्योर नहीं है और कोई दवाई वगैरह भी इसकी बेटा होती नहीं है एक्चुअली, ठीक है। अब एक और देखो, तो एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, इसमें दो प्रकार की डिसेबिलिटी आपको मिलती है, एक होती है परमानेंट डिसेबिलिटी, होती है टेम्प्रेरी। तो बेटा क्लब फुट के अंदर आपको टेम्प्रेरी सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, आपको परमानेंट ही मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये ऐसी बीमारी है जिसका क्योर हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा कोई सर्जिकल प्रोसेस में चला जाए तो शायद करवा पाए। तो मोस्टली इसका जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनता है, विकलांगता सर्टिफिकेट जो बनता है, वो बेटा इसमें आपका परमानेंट ही बनता है। अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं, आप जेई की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, या किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आपका ये टेम्परेरी सर्टिफिकेट भी होगा अगर, तो भी आपको रिजर्वेशन मिल जाएगा। ऐसे टेम्परेरी बहुत कम बच्चों का होता है। लेकिन अगर आप जॉब, गवर्नमेंट जॉब के अंदर किसी भी सेक्शन में, किसी भी सेक्टर में अगर आप गवर्नमेंट जॉब सीख कर रहे हैं इस डिसेबिलिटी की वजह से, तो बेटा आपका परमानेंट सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। लेकिन डिसेबिलिटी परसेंटेज सब जगह सेम चाहिए, एटलीस्ट फोर्टी परसेंट आपकी डिसेबिलिटी होनी ही होनी चाहिए। बात समझ में आ गई? चलो ठीक है। अच्छा, इसका कैलकुलेशन का परसेंटेज का मेथड क्या होता है? देखो, इसका जो लोअर लिम्ब है, मतलब लोअर लिम्ब मतलब नीचे जो पैर है हमारे, तो लोअर लिम्ब में जो कैलकुलेशन का मेथड यूज़ होता है ना डिसेबिलिटी में, वो सेम मेथड यहाँ यूज़ होता है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि सिर्फ पैर, टांगे नहीं, सिर्फ पैर, आपका जो नीचे का फुट होता है, सिर्फ फुट जो है वो मुड़ा हुआ होता है अंदर की तरफ या नीचे की तरफ या पीछे की तरफ या दूसरी तरफ, ये पैर मुड़ा हुआ होता है। तो आपका एक पूरा जॉइंट जो है वो अफेक्टेड है, डिजिट जो है पैर की वो अफेक्टेड है, तो आपका परसेंटेज उस हिसाब से कैलकुलेट होता है। अगर आपके एक पैर में क्लब फुट है तो आपकी परसेंटेज थर्टी से फोर्टी के बीच में बनना काफ़ी आसान हो जाता है। एक चीज़ और बता दूं, गुड न्यूज़ ये है कि क्लब फुट के केस में बच्चों को रिजर्वेशन बहुत ईजिली मिल जाता है, रिजेक्शन बहुत कम है, ठीक है। और जो बच्चा डर रहा है अपने रिजेक्शन की वजह से, जिसका परसेंटेज कम है, वो हमसे जुड़ जाए as a member, join button पे क्लिक करके सब्सक्राइब के बटन में, नहीं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है लिंक, वहाँ से ज्वाइन हो जाए। गोल्ड मेंबरशिप ज्वाइन करो, PWD प्रोग्राम मैंने स्टार्ट किया हुआ है, उसमें जुड़ जाए। क्लास चलती है उसकी, उस क्लासेस में आपको बताऊंगा मैं किस तरह से आपको परफॉर्म करना है ड्यूरिंग योर डिसेबिलिटी टेस्ट, ताकि आप फेल ना हो और मैक्सिमम परसेंटेज आप, मतलब जो एलिजिबिलिटी परसेंटेज है बिटवीन फोर्टी टू एटी, आप उसको ओवर कर पाओ और क्लेम कर पाओ अपनी सीट, चाहे जेई में हो चाहे वो नीट में क्यों ना हो, ठीक है। अब कैलकुलेशन का मेथड कैसे बताया मैंने कि सेम होता है, लेकिन लोअर लिम्ब में तो बहुत सारे जॉइंट्स होते हैं, आपका हिप जॉइंट है, फिर आपका बेटा ये घुटना है, उसके बाद बेटा आपका एंकल है, तो इसके अंदर ऊपर तो सब ठीक है, एंकल प्रभावित होता है, आपका फुट प्रभावित होता है, उसकी डिजिट प्रभावित होती है, तो आपकी कैलकुलेशन उसी हिसाब से होगी। जिन बच्चों को दोनों पैरों में क्लब फुट है वो तो बिल्कुल टेंशन ही छोड़ दे, उनको तो मेरी किसी क्लास लेने की भी जरूरत नहीं है, उनका रिजर्वेशन वन हंड्रेड परसेंट श्योर है। लेकिन जिनको एक पैर में क्लब फुट है वो प्लीज़ PWD प्रिपरेशन प्रोग्राम में जुड़ जाएं। और बाकी मोस्टली जो परसेंटेज का कैलकुलेशन का प्रोसेस है वो सेम ही होता है, सिर्फ आपको अपने अपने जो प्रभावित जॉइंट्स हैं आपके उस हिसाब से आपका कैलकुलेशन होगा, और आपके चलने फिरने उठने बैठने इन सबको भी कैलकुलेट किया जाता है।
उसके कैलकुलेशन के लिए जो करेक्ट मेथड है उसको लेके भी आप परेशान हो तो उसका वीडियो भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहा हूँ। यूट्यूब पे उससे बेहतर वीडियो मिलेगा ही नहीं तुम्हें। उस वीडियो को एक बार देख लेना कि परसेंटेज कैलकुलेशन क्या रहा, कैसा हो रहा है, वो काम आपका हो जाएगा। सो, अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो मेरा Instagram handle the Vicky Singh इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आपको ये जानकारी अगर रिटर्न फॉर्म में चाहिए तो आपको ये सारी जानकारी रिटर्न फॉर्म में Telegram, Instagram एंड WhatsApp पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। तो जाओ उसको ज्वाइन करो, लिंक आपके WhatsApp मतलब WhatsApp, Telegram, Instagram सबके लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जुड़ जाओ वहाँ जाके, because बहुत बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपडेट PWD कैटेगरी के लिए आगे आने वाली है हर सेक्टर में, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर हो, चाहे पी, चाहे वो नीट हो, चाहे वो जेयू, हर सेक्टर की इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पे मिलने वाली है। So thank you so very much for watching till the end. I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहेगी और वो कैलकुलेशन वाली वीडियो जो आप आगे जाकर देखने वाले हैं, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत हेल्प करेगी और शायद आपके सारे सवालों के जवाब मैं दे पाया हूँ। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। कोई सजेशन है, कुछ कहना चाहते हो, कुछ भी मन में है और नहीं है तो thank you का ये मैसेज कर दो, लेकिन प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कुछ ना कुछ मैसेज करके जरूर जाना, because इससे चैनल को ग्रोथ मिलती है और मुझे प्रोत्साहन मिलता है। Thank you.